Doon Defence Academy, Sandeep sir.
Hello everyone, जय हिंद। हाँ जी, कैसे हैं आप लोग? मैं G S Bisht faculty of general study at Doon Defence Academy Dehradun आप सभी का अपने YouTube चैनल पर, Doon Defence Academy के YouTube चैनल पर वेलकम एंड स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि Weekly Current Affairs की क्लास को लेकर हर हफ्ते आपको जो है एक क्लास मिलती है, है ना। उसी क्लास की रिगार्डिंग आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं सेट नंबर 19 दिसंबर 2023 का सेट नंबर 19 जो आपके सामने रहेगा। क्लियर? तो सेट नंबर 19 से पहले हमारे सेट नंबर 18 हमारे ही YouTube प्लेटफॉर्म पर, अदर जो प्लेटफॉर्म है उस पर अवेलेबल है। ठीक है, आप वहां जाकर देख सकते हैं जिन्होंने पिछले 18 सेट को नहीं पढ़ा है या 18 सेट जिनको नहीं मिला। आज सेट नंबर 19 रहेगा, ज़्यादा देर नहीं करेंगे। इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं आपके सामने रखेंगे, आपके साथ डिस्कस करेंगे। आप साथ साथ में नोट्स बनाते रहिएगा, लास्ट में नोट्स ही आपके काम आने वाला है। ठीक है, तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या कह रखा है, क्वेश्चन में कह रखा है, देखिए जरा क्वेश्चन में क्या कह रहा है। ये क्वेश्चन में कह रहा है कि which city is being developed as India's first AI city, यानी किस शहर को भारत का या भारत की पहली एआई सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है, एआई सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। हाँ जी, कौन सी सिटी है? लखनऊ है, चेन्नई है, जयपुर है एंड कोलकाता है। जो ये सिटी बनने जा रही है एआई सिटी, इससे पहले IT के सेक्टर में जो ग्रेटर नोएडा वाला क्षेत्र है, है ना, नोएडा पहले से ही डेवलप हो चुका है। तो IT के क्षेत्र में नोएडा जो है पहले से ही डेवलप है, उसी की तर्ज पर जो है इंडिया का फर्स्ट एआई सिटी है ना बनने जा रही है। उनमें सिटी का नाम होगा क्या? लखनऊ। सिटी का नाम क्या है? लखनऊ है। लखनऊ को नवाबों का शहर भी कहते हैं, याद रखना। नवाबों के शहर, नवाबों की जो सिटी है लखनऊ, लखनऊ सिटी को जो है पहला एआई सिटी के रूप में जो है डेवलप किया जा रहा है। और इससे पहले लिखा हुआ है कि Noida has already emerged as a IT hub, और नोएडा जो है हमारा जो है पहले से ही क्या बन चुका है, नोएडा IT hub बन चुका है। तो ये लखनऊ सिटी को जो है IT hub नोएडा की तर्ज पर एआई सिटी है ना डेवलप किया जा रहा है भारत का। ठीक है, तो आपको आंसर होगा क्या? लखनऊ, नवाबों की नगरी। ये भी आपको याद रखना। बाकी इंफॉर्मेशन आपके सामने है आगे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या लिखा है? क्वेश्चन नंबर सेकंड लिखा है विच स्टील्थ गाइडेड मिसाइल है ना destroy was recently included into Indian Navy. हाल ही में किस स्टील्थ गाइडेड मिसाइल विध्वंस को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया? आईएनएस इम्फाल है, आईएनएस चक्रा है, आईएनएस आपका ध्वज है, ध्वज है और आईएनएस कवार्ती है। ठीक है, तो किस मिसाइल को अभी एक इंडियन Navy में शामिल किया गया और इंडियन Navy की एक ताकत के रूप में जो है ये मिसाइल उभरी है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं तो इसका आंसर रहेगा आईएनएस इम्फाल। क्या रहेगा? आईएनएस इम्फाल। आईएनएस इम्फाल की अगर हम बात करेंगे तो लगभग 7400 टन, क्या है, 7400 टन इसका वेट है, ये भी आपको याद रखना है। 7400 टन के आसपास इसका जो है क्या है, भार है। ठीक है, इसका वेट है 7400 टन इसका वेट है। इसमें 16 ब्रह्मोस मिसाइलें हैं, 16 है ना, 16 ब्रह्मोस है और 8 जो है, सॉरी 32, 32 इसमें जो है बराक, 32 बराक 8 मिसाइल से लैस है ये, 32 बराक 8 मिसाइल से लैस है ये। ठीक है, 32 बराक 8 मिसाइल से क्या है, लैस है। सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल है और 2 एंटी सबमरीन है इसमें। क्या है, 2 एंटी सबमरीन। ठीक है, 2 एंटी सबमरीन रॉकेट लॉन्चर लिख सकते हैं आप इसको, रॉकेट लॉन्चर भी इस इम्फाल के अंदर है, 2 एंटी सबमरीन रॉकेट, रॉकेट लॉन्चर, ठीक है, इसमें है। क्लियर? तो याद रखना आईएनएस इम्फाल पहला युद्धपोत है भारत का जिसका नाम उत्तर पूर्व के किसी शहर पर के आधार पर रखा गया। अगर आपसे पूछेगा भाई इसका डिजाइन किसने तैयार किया है, तो आपका आंसर होगा वर्शिप डिजाइन ब्यूरो के द्वारा जो है इसका डिजाइन बनाया गया। क्या? वर्शिप डिजाइन ब्यूरो के द्वारा जो है इसका डिजाइन तैयार किया गया और इसका निर्माण कहां हुआ? मझगांव डॉक लिमिटेड मुंबई के द्वारा किया गया। निर्माण कहां? मझगांव, लिखा हो मझगांव डॉक लिमिटेड मुंबई, याद रखेंगे। क्लियर हुई बात? मिसाइल का नाम क्या है? मिसाइल का नाम है क्या? आईएनएस इम्फाल। क्या है? आईएनएस इम्फाल। इतनी बात क्लियर हुई, आईएनएस इम्फाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, which cricket player will be honoured with Arjun award? किस क्रिकेट खिलाड़ी को हाल ही में <clears throat> हाल ही में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? <clears throat> Arjun पुरस्कार आप जानते हैं कि अर्जुन पुरस्कार खेल जगत में दिया जाता है, स्पोर्ट्स फील्ड में दिया जाता है, ठीक है। अर्जुन पुरस्कार उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जो स्पोर्ट्स में अपने आप में जो है एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, है ना, जो एक अपने आप में प्रतिष्ठित खिलाड़ी होते हैं, है ना। तो अर्जुन पुरस्कार की अगर शुरुआत की बात करते हैं, अर्जुन अवार्ड, ठीक है, अर्जुन अवार्ड, अर्जुन अवार्ड की शुरुआत 1961 से होती है। इनिशियली इसमें 5 लाख रुपए दिया जाता था, 5 लाख, है ना, और एक इसमें जो है ब्रॉन्ज स्टैचू ऑफ अर्जुन दिया जाता था, ब्रॉन्ज स्टैचू ऑफ अर्जुन, ठीक है। लेकिन प्रेजेंट में यही कितना हो गया जी, यही कितना पहुंच गया, 15 लाख रुपए जो है अर्जुन अवार्ड के रूप में दिया जाता है। और स्टैचू तो हो ही है, है ना, ब्रॉन्ज स्टैचू कांस्य, अर्जुन की एक कांस्य प्रतिमा दी जाती है इसमें, क्लियर। तो यहां वनडे विश्व कप 2023 में शानदार प्रदर्शन करने वाले कौन, मोहम्मद शमी, जो कि सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले थे वर्ल्ड कप में हमारे, ठीक है। 2023 में जो वर्ल्ड कप हुआ था उसमें सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले जो है मोहम्मद शमी, है ना, बॉलर थे हमारे, बॉलर हैं, ठीक है। उन्हें जो है अर्जुन पुरस्कार के लिए जो है नामित किया गया है। युवा मामले में खेल मंत्रालय द्वारा जो है इस पुरस्कार की घोषणा की गई है। और आप जानते हैं कि अभी हमारे जो खेल मिनिस्टर है, है ना, स्पोर्ट्स मिनिस्टर है श्री अर्जुन सिंह, आ, अनुराग सिंह, सॉरी अनुराग सिंह ठाकुर, है ना, प्रेजेंट में, ये भी आपको याद रखना है। तो किसको दिया गया भाई पुरस्कार की बात अगर करेंगे हम तो किसको दिया गया है, मोहम्मद शमी को, अर्जुन अवार्ड 2023, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has recently awarded Bhutan, है ना, यहां लिखा है क्या भाई, भूटान में जब भूटान के प्रतिष्ठित national order of merit gold medal किससे किसे सम्मानित किया गया, क्या, national order of merit merit gold medal, ठीक है। तो भूटान के जो है प्रतिष्ठित national order of merit gold medal से किसे सम्मानित किया गया, तो किसे सम्मानित किया गया भाई, तो डब्ल्यू एच ओ जो कि दक्षिण पूर्व एशिया की एक क्षेत्रीय निदेशक है, है ना, क्षेत्रीय regional director of W H O South East Asia has been awarded Bhutan's, यानी भूटान ने जो है डब्ल्यू एच ओ की जो डायरेक्टर है कहां, साउथ ईस्ट एशिया की, ठीक है, उसे सम्मानित करने की घोषणा की गई। और नाम है पूनम खेत्रपाल सिंह को विशिष्ट सेवाओं के लिए भूटान के प्रतिष्ठित नेशनल अवार्ड, यह भूटान का नेशनल अवार्ड है, याद रखना, ठीक है, मेरिट गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया। भूटान के 116वें राष्ट्रीय दिवस समारोह में भूटान नरेश, भूटान नरेश कौन है, जिग्मे खेसर नामयंग नामग्येल, ठीक है, जिग्मे खेसर नामग्येल वांगचुक ने उन्हें सम्मान, ये जो सम्मान है ये दिया है। याद रखना, नाम रहेगा क्या? पूनम खेत्रपाल। ठीक है, नाम रहेगा क्या? पूनम खेत्रपाल। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर क्या होगा फटाफट से बताएं। इसका आंसर क्या है भाई? पूनम खेत्रपाल सिंह। ठीक है, आंसर इज डी। आंसर क्या होगा? डी। डन। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके आगे, how many people will be honoured with the Major Dhyanchand Khel Ratna award 2023? Major Dhyanchand Khel Ratna पुरस्कार, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 से कितने लोगों को सम्मानित किया गया? 2023 में कितने लोगों को सम्मानित किया गया? जैसे कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं कि कितने लोगों को सम्मानित किया हो गया होगा, तो इसमें दो लोग हैं। कितने लोग हैं? दो लोग हैं। कितने लोग हैं? दो। दो लोग में अब इस मेजर ध्यानचंद पुरस्कार जो दिया जाता है, हॉकी के जो विजार्ड है, हॉकी के जादूगर है ना मेजर ध्यानचंद जी, तो उनके जो है स्मृति में दिया जाता है। खेल मंत्रालय ने पुरस्कार 2023 की घोषणा जो की है, ध्यानचंद, ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार में बैडमिंटन के जो हमारे प्लेयर हैं ये, ठीक है, बैडमिंटन के जो प्लेयर हैं, जिसमें चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रंकी रेड्डी सात्विक साईराज को जो है ये मेजर ध्यानचंद आपका जो पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अच्छा, एक इसमें नेशनल, एक याद रखना, नेशनल स्पोर्ट्स डे आता है, नेशनल स्पोर्ट्स डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, राष्ट्रीय खेल दिवस, राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद की ही स्मृति में जो है राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। कब? 29 अगस्त को। यह भी आपको याद रखना, 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस भी इन्हीं की स्मृति में मनाया जाता है। ठीक है, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके आगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? In which city did PM Modi inaugurated the world largest meditation centre? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो अभी हाल ही में किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े ध्यान केंद्र का उद्घाटन किया है, सबसे बड़ी मेडिटेशन सेंटर का अभी शिलान्यास किया है, वो किस शहर में? पटना, लखनऊ, वाराणसी या अहमदाबाद। ठीक है, तो जैसे आप देख पा रहे होंगे फिगर में या यहां पर जो पिक्चर है, सर्व, अ, स्वर्वेद महामंदिर धाम है, ये नाम पूरा है। ठीक है, तो स्वर्वेद महामंदिर जो धाम है, एक लोटस जो जैसे कमल है, कमल के फूल की तरह जो है इसको, अ, इसका डिजाइन तैयार किया गया है। और ये लिखा गया इसमें कि लगभग इसकी जो दीवारों पर है 4000 वेदों के जो श्लोक है, है ना, 4000 वेदों के जो श्लोक है उनको लिखा गया है।
चार हजार वेदों के जो आपके दोहे हैं, श्लोक की जगह दोहे लिख सकते हैं आप, चार हजार वेदों के जो दोहे हैं, है ना, इनको जो है इस मंदिर की दीवारों पर जो है लिखवाया गया है। और ये मंदिर है कहाँ, क्या मंदिर का नाम है? सर्वेद महामंदिर का उद्घाटन जो है ये एक सात मंजिला मन, आपका मंदिर है, है ना। और दुनिया में सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर, सेंटर के साथ जो है यहाँ लोग, अ, बीस हजार एक साथ योग कर सकते हैं, ठीक है। और ये है कहाँ? वाराणसी में। कहाँ है? वाराणसी में, ठीक है। ये भी आप याद रखना। सेवन स्टोरी है meditation centre, largest in the world. The centre twenty thousand people can participate in yoga session, ठीक है। तो बीस हजार लोग जो है एक योगा सेशन में यहां पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इतनी बात क्लियर हुई? तो आंसर होगा क्या? वाराणसी। <clears throat> नेक्स्ट लिखा है which Indian recently successful claimed Antarctica highest peak Mount Vinson. यानी अंटार्कटिका जो कॉन्टिनेंट है, अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची चोटी का नाम है माउंट विंसन। तो माउंट विंसन पर जो है, अ, चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं, है ना। किस भारतीय ने अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन पर सफलता प्राप्त की है? तो सफलता प्राप्त की है तो किस भारतीय ने की है? तो आप जान रहे हैं कि किस भारतीय का नाम आएगा। यहां पर नाम लिखा है, क्या लिखा है? शेख हसन खान। शेख हसन खान जो कि केरला में एक, अ, गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं, है ना, उन्होंने माउंट विशन को जो है, अ, फतेह किया है। और माउंट विशन की जो हाइट है लगभग सी लेवल से फोर एट नाइन टू मीटर है, फोर एट नाइन टू मीटर है, तो याद रखना। इसके अलावा खान जो है चार अन्य अन्य चोटियां जैसे एशिया की माउंट एवरेस्ट पर भी, उत्तरी अमेरिका की माउंट डेनाली, अफ्रीका के माउंट किलिमंजारो, यूरोप में माउंट एल्ब्रस, इन पर भी विजय प्राप्त कर चुके हैं। इतनी बात क्लियर हुई? अच्छा, आपको पता है कि वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट जो चोटी है वो है माउंट एवरेस्ट, है ना, माउंट एवरेस्ट। तो माउंट एवरेस्ट पर जिसकी हाइट लगभग कितनी है बोलो, फोर एट एट फोर, कितनी हाइट है लगभग आठ हजार आठ सौ अड़तालीस है ना, लिखते हैं आप लोग eight four eight eight four eight point eight six metre है, ये लगभग इतनी है, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव छियासी मीटर है। इस पर चढ़ने वाली फर्स्ट वुमेन कौन थी? फर्स्ट वुमेन पूछा जा सकता है, नॉर्मल क्वेश्चन है। पहली महिला कौन थी आपसे पूछेगा, ठीक है। तो आपका आंसर होगा जुनको तबई। कौन थी? जुनको तबई। कहां की थी ये? जापान की।
1975 में जुनुको तबई जो है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी। बट आपसे पूछा जाएगा, इंडिया के रेस्पेक्ट में पूछा जाएगा भाई इंडियन वुमेन कौन थी जो दो बार कंटिन्यू माउंट एवरेस्ट पर जो है जिसने, अ, फतेह हासिल की टू टाइम्स। तो इंडियन की अगर बात करेंगे, इंडियन, ठीक है, तो इंडियन की अगर हम बात करेंगे भारतीय, तो भारतीय कौन थी भाई? भारतीय होगी संतोष यादव, संतोष यादव, ठीक है, संतोष यादव थे जो कि 1993 और 94 में, 1992 और 93 में जो है लगातार दो बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी। इतनी बात क्लियर हुई, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, Which strait that was recently in news is also known as Gate of Tears in Arabic? ठीक है, हाल ही में खबरों में रहे किस जल डमरू को अरबी में आंसुओं का द्वार भी कहा जाता है? अरबी में आंसुओं का द्वार भी कहा जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि ये दिजबूती है, इधर इधर वाला जो पार्ट है दिजबूती है, और ये यमन वाला पार्ट है, दिजबूती और यमन वाला पार्ट है। अगर आप थोड़ा सा, आ, लाल सागर के बारे में जानते हैं, रेड सी के बारे में जानते हैं, ठीक है, तो इधर रेड सी होगा, ये ऊपर वाला रेड सी है, लाल सागर, लाल सागर, और ये अदन की खाड़ी है, वे ऑफ अदन, नीचे की तरफ जो है वे ऑफ अदन है, ठीक है, अदन की खाड़ी, अदन की खाड़ी है। तो वे ऑफ अदन और लाल सागर को कौ-, क्या कौन सा स्ट्रीट जोड़ रहा है? बाब, बाब अल मंडीब, ठीक है, बाब अल मंडीब। स्ट्रीट क्या होता है? स्ट्रीट का मतलब है कि एक ऐसा समुद्र में संकरा मार्ग है, एक नैरो पार्ट है, एक नैरो स्ट्रीट है जो दो वाटर बॉडी को कनेक्ट करने का काम करता है, वाटर बॉडी को कनेक्ट करने का काम करेगा और दो लैंड को सेपरेट करने का काम करता है, उसको हम स्ट्रेट बोलते हैं, हिंदी में उसको जलसंधि बोलते हैं या फिर जल डमरू बोलते हैं, ठीक है। तो बाब अल मंडेब एक ऐसा संकरा मार्ग है जो लाल सागर से गुजरने वाले टैंकरों पर हूती हमलों के कारण एक रणनीति अवरोध बिंदु बन गया। कौन से? जो यहां से जो है जो भी टैंकर गुजरते हैं, जो भी शिप गुजरते हैं, तो हौती हमलों के कारण जो है एक राजनीतिक अवरोध बिंदु बन गया है, एक पॉलिटिकल इशू वाला पॉइंट बन गया है, जिससे यहां आसपास संघर्ष बढ़ रहा है, आप याद रखना, ठीक है। और यहां पर जो वर्ल्ड की जो, आ, ट्रेडिंग होती है या शिपिंग जो होती है विश्व स्तर पर, उस पर जो है यहां पर असर पड़ रहा है। क्लियर हुई बात? तो ये भी आप याद रखना। <clears throat> आंसर होगा इसका क्या? ए, बाब अल मंडेब, ठीक है। आंसुओं का क्या कहा जाता है? द्वार, है ना, गेट ऑफ टीयर्स। नेक्स्ट लिखा है <clears throat> स्कॉटलैंड, उत्तरी इंग्लैंड और वेस्ट मिडलैंड्स, वेस्ट मिडलैंड के कुछ हिस्सों में हाल ही में देखे गए एक इंद्रधनुषी बादलों के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? ठीक है, यानी Scotland, North England, West Midlands में क्लाउड के कुछ, अ, ऐसे इंसिडेंट देखे गए नियर बाय, है ना, यानी रिसेंटली, उनको क्या वर्ड दिया गया है, किस शब्द के नाम से उनको जो है जाना जाएगा। ठीक है, कुछ इस टाइप के क्लाउड थे जो आपको फिगर आपका ये पिक्चर में देख पा रहे होंगे आप। ठीक है, यानी क्लाउड में जब फाइनली सनसेट के दौरान सनलाइट इंसिडेंट होती है तो वो उसमें, अ, एक रेडपन सा क्रिएट हो जाता है, लाल रंग का दिखाई देता है, है ना, चमक एक पैदा हो जाती है, उसको क्या नाम दिया जाता है। आसमान में असामान्य चमत्कार बादल देखे गए हैं जिसे नैक्रियस, क्या कहा गया, नैक्रियस क्लाउड नाम दिया गया है, नैक्रियस। ठीक है, यह मुक्ताब में कहा गया है नैक्रियस। वैसे आप जानते हैं कि भाई जो क्लाउड है, क्लाउड के तीन टाइप है होते हैं। क्लाउड के क्या है, तीन टाइप है, है ना। क्लाउड्स हमें थ्री टाइप में मिलता है, तीन टाइप होते हैं। तीन टाइप में जो अपर क्लाउड होगा, अपर क्लाउड, अपर क्लाउड के दो टाइप मिलते हैं, अपर क्लाउड के सॉरी तीन टाइप मिलेंगे। एक उसमें मिडिल क्लाउड जो होगा, मिडिल क्लाउड के जो है दो टाइप मिलते हैं, है ना। और एक जो लोअर क्लाउड होता है, लोअर क्लाउड में पांच इसकी कैटेगरी होती है। तो तीन और दो पांच और पांच दस इसके जो है सब पार्ट हो गए या सब कैटेगरी होते हैं। तो सब आपके जो क्लाउड होते हैं वो टेन होते हैं, बट हम हाइट के अकॉर्डिंग क्लाउड को तीन कैटेगरी में रखते हैं, अपर, मिडिल और लोअर। बट हर क्लाउड रेनफॉल नहीं करवाएगा, एंड मिडिल क्लाउड में एक क्लाउड रेनफॉल करवाता है, लोअर क्लाउड में दो क्लाउड रेनफॉल करवाते हैं। ठीक, वो आपने पढ़े होंगे। लेकिन यहां पर एक आजकल जो हो, अ, जो यूरोपियन कंट्रियों में ये जो क्लाउड की कुछ इस टाइप से इंसिडेंट देखे गए, उनको नाम लिखा रखा गया क्या भाई, निक्रियस क्लाउड। ये भी आपको याद रखना है ना। मोती की तरह दिखते हैं, दुर्बल बादल मोती की तरह दिखते हैं। सूर्यास्त सूर्योदय के दौरान हल्के इंद्रधनुष जैसे रंगों के साथ चमकते रहे, जैसे रैम्बो होता है ना, है ना, इंद्रधनुष, इस टाइप से वो चमकते हैं, जैसे आपको, आ, पिक्चर में देख रहे होंगे आप। नेक्स्ट लिखा है नामदफा, flying squirrel that was recently in news. ठीक है, यानी नामदफा जो है, नामदफा उड़न गिलहरी जो हाल ही में खबरों में थी, किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की एक स्थानिक प्रजाति है। तो नामदफा किसकी एक स्थानिक प्रजाति है जो हाल ही में खबरों में देखी गई थी और लगभग 42 ईयर के बाद, कितना, 42 वर्षों के बाद जो है ये नामदफा जो है फिर से एक बार दिखी। यानी इसको तो एक विलुप्त प्रजाति घोषित कर दिया गया था, है ना। अंतिम बार इसको 1981 में देखा गया था, लास्ट बार इसको जो है कब देखा गया था, 1981 में देखा गया था, ठीक है। और एक विलुप्त प्रजाति मानी गई थी, ठीक। बट अभी आईयूसीएन द्वारा गंभीर रूप से लुप्त प्राय के रूप में वर्गीकृत किया गया और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के तहत सेकंड शेड्यूल के अंतर्गत जो है तो इसको रखा गया है। तो कहां की एक प्रजाति थी भाई, आंसर होगा इसका कहां की थी है, असम की। कहां की थी है, असम की। याद रखना नामदफा कहां की थी, असम। हाँ जी, क्लियर हुई बात, इतना समझ में आया, यहां तक क्लियर? <clears throat> चले फिर आगे बढ़े। अच्छा, इसके साथ साथ नहीं, असम मत लिखना भाई, असम नहीं, अरुणाचल प्रदेश, सॉरी यहां गलत टिक लग गया, असम नहीं अरुणाचल प्रदेश, इसका आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, नीचे भी लिखा हुआ है अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली विच इंडियन एयरपोर्ट रिसीव, है ना, रिकॉग्नाइज्ड एट यूनेस्को 2023, प्रिक्स। किस हाल ही में किस भारतीय हवाई अड्डे को यूनेस्को के 2023 प्रिक्स वर्सेल्स में मान्यता प्राप्त की गई? यूनेस्को ने भारत के एक हवाई अड्डे को जो है प्रिक्स वर्सेल्स में मान्यता दी, वो कौन सा भारतीय एयरपोर्ट है? यूनेस्को की अगर हम बात करते हैं तो यूनेस्को एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है कि जो उन स्थलों को अपने अंडर में लेता है जिनकी कोई हिस्टोरिकल एक पहचान है या फिर जो बिल्कुल विलुप्त होने के कगार में है, उनको प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो यूनेस्को की अगर हम बात करते हैं तो यूनेस्को स्टैब्लिश हुआ था नाइन नवंबर 1945 में। यूनेस्को की अगर हम बात करेंगे स्टैब्लिश ऑन नवंबर 1945, 1945 में लंदन में, लंदन में इसको स्टैब्लिश किया गया था। कहां स्टैब्लिश किया गया था? लंदन में। बट इसका जो हेडक्वार्टर है, इसका जो हेडक्वार्टर है यह है पेरिस फ्रांस में। ये आप जानते हैं पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। इतनी बात क्लियर हुई। अभी यूनेस्को के अंडर में अगर इंडियन साइट्स की बात करते हैं, इंडियन साइट्स, तो कितने इंडियन साइट को रखा गया है? लगभग 41 इंडियन साइट इसमें आ रही है। कितने हैं? 41 इंडियन स्थलों को जो है इस यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया। लेकिन यहां पर एक टर्मिनल की बात की गई, एक पोर्ट की बात की गई है ना, वो है बेंगलुरु के केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के टर्मिनल टू, टर्मिनल टू को याद रखना, टी टू को यूनेस्को ने 2023 प्रिक्स ब्रसेल्स में मान्यता दी। टी टू ने अपने आंतरिक सज्जा के लिए विशेष पुरस्कार अर्जित किया है और इसे दुनिया का सबसे सौंदर्यपूर्ण रूप से मनभाव हवाई अड्डे में से एक माना गया है। यानी सबसे सुंदर अगर हम बात करेंगे तो टर्मिनल 2 है, जिसको यूनेस्को ने जो है अभी अपने, अ, प्रिक्स वर्सल्स में जो है मान्यता दी है। और ये है भाई जो आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे, पिक्चर में देख पा रहे होंगे ये टर्मिनल 2 है। और एयरपोर्ट का नाम है क्या? कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है? बेंगलुरु में। कहाँ है? बेंगलुरु में। क्लियर हुई बात? कहाँ है भाई? बेंगलुरु में। तो ये आ-, आपका आंसर होगा कैंपेगौड़ा। ठीक है, जैसे कि आप पिक्चर में देखा, अपनी खूबसूरती के लिए बहुत प्रसिद्ध है ये Kempegowda. Done. Next question है, Which country is not a member of Organization of the Petroleum Exporting Country OPEC? यानी कौन सा देश पेट्रोलियम निर्यात देशों के संगठन का सदस्य नहीं है? ओपेक का सदस्य नहीं है। <coughs> हाँ जी बताओ फटाफट से, ओपेक का सदस्य नहीं है। अगर हम ओपेक की बात करते हैं तो ओपेक 1965 के आसपास से शुरू होता है, है ना, ओपेक। और इसका हेडक्वार्टर अगर हम बात करेंगे हेडक्वार्टर, तो ये है वियना में। वियना कहां? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया में। ठीक है। और 1960 में ओपेक स्टैब्लिश हुआ था। 1960 स्टैब्लिश कब हुआ था? 1960 में। यह भी आपको याद रखना है। अब इसमें अगर हम कंट्रियों की बात करते हैं तो लगभग 14 कंट्री आती है इसमें ओपेक में। कितनी कंट्री आती है? 14 कंट्रियां हैं। उसमें से बोल रहा है अभी एक कंट्री ने रिसेंटली जो है ओपेक की मेंबरशिप को छोड़ दिया है। उस कंट्री का नाम होगा अंगोला। कंट्री का नाम क्या होगा? अंगोला। अंगोला ने जो अभी रिसेंटली कंट्री जो अंगोला है, अफ्रीकन कंट्री है, ओपेक की सदस्यता छोड़ दी है। जबकि इसमें से कांगो ओपेक का मेंबर है, नाइजीरिया ओपेक का है, गैबोन ओपेक का, कतर ओपेक का नहीं है। कतर ने 2019 में ही क्या कर दिया था भाई? ओपेक की सदस्यता को छोड़ दिया था। ओपेक का मतलब है कि organisation of the petroleum exporting countries, ठीक है, organisation of the petroleum exporting countries, ठीक है, यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहां लिखा है अंगोला है, ठीक है, अल्जीरिया है, कॉन्गो है, डल, इक्वेटर है, वियना है, गैबोन है, लीबिया है, सारी ओपेक की कंट्रियां हैं। तो ये भी आपको याद रखना। अभी रिसेंटली अंगोला ने जो है इसको छोड़ दिया। तो अभी कितनी कंट्रियां हैं, कौन नहीं थी, इसका आंसर होगा अभी क्या, डी, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो ये ओपेक के जो 14 देश है उसमें ये सारे के सारे देश है, ठीक है। अंगोला ने रिसेंटली अभी जो है ओपेक की सदस्यता से जो है अंगोला क्या हो गया भाई, पीछे हट गया, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है चर्च ऑफ एपिफेनी, जिसे हाल ही में सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए प्रतिष्ठित यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार दिया गया। यूनेस्को ने एशिया प्रशांत पुरस्कार दिया भाई, यूनेस्को ने एशिया प्रशांत पुरस्कार दिया किसको? चर्च ऑफ एपिफेनी, ठीक है, चर्च ऑफ एपिफेनी, ठीक। ये किस राज्य में है चर्च ऑफ एपिफेनी? तो चर्च ऑफ एपिफेनी की अगर हम बात करते हैं तो ये हरियाणा में है। कहां है ये? हरियाणा में है चर्च ऑफ एपिफेनी। पंजाब और हरियाणा के तीन विरासत परियोजनाओं अर्थात अमृतसर आएगा इसमें, अमृतसर में रामबाग गेट और प्राचीर ये अमृतसर में है, गुरदासपुर ये भी पंजाब में है, है ना, में पीपल हवेली और गुरुग्राम जो कि हरियाणा में है, गुरुग्राम में चर्च ऑफ एपिफेनी ने सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार <coughs> सॉरी के लिए जो है इनको सम्मानित किया गया है। तो इसका आंसर क्या होगा भाई? हरियाणा। इसका आंसर क्या होगा कि चर्च ऑफ एपिफेनी कहां है? हरियाणा में है। क्लियर? नेक्स्ट है what is Pantoea, Pantoea tagorii that was recently making news. ठीक है, पेंटुया टैगोरी क्या है? <coughs> सॉरी, जो हाल ही में खबरों में था। फटाफट से बताओ ये पेंटुया टैगोरी क्या है जो हाल ही में खबरों में था? फिश है ये, टर्टल है, बैक्टीरिया है या प्राइमेट है? ठीक है, तो विश्व भारती विश्वविद्यालय के शोधकर्ता कौन से? विश्व भारती विश्वविद्यालय university, Vishwa Bharati university discovered a new plant growth promoting bacteria species. ठीक है ना, यानी विश्व भारती शोधकर्ताओं ने रविन्द्रनाथ टैगोर के कृषि संवर्धन प्रयासों के सम्मान में पौधों की वृद्धि को बढ़ावा देने वाली एक नई बैक्टीरिया <coughs> सॉरी प्रजाति की खोज की, जिसका नाम क्या रखा गया जी? नाम रखा गया है पेंटुया टैगोरी। ये एक्चुअल में क्या करता है कि जो सॉइल फर्टिलिटी है, सॉइल फर्टिलिटी को इंक्रीज करती है। सॉइल फर्टिलिटी याद रखना, सॉइल फर्टिलिटी को ये बढ़ा देती है। ये जो बैक्टीरिया है ये सॉइल फर्टिलिटी को बढ़ाने का काम करती है। ठीक है, जिससे जो है जो पौधा है, है ना, पौधे जो है अच्छे खासे जो है बढ़ जाते हैं। ठीक है, याद रखना। तो क्या है भाई ये, ये क्या है? पेंटुआ टैगोरी। तो पेंटुआ टैगोरी जो है अपने आप में ये क्या हो, एक बैक्टीरिया है। डन।
किसने खोजा है यह भी याद रखना, किसने खोजा है? विश्व भारती यूनिवर्सिटी, विश्व भारती यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है डिस्कवर्ड किया गया। नेक्स्ट है, which state is the main state partner of the international Gita seminar and Gita Mahotsav held in Haryana. ठीक है, हरियाणा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय गीता सेमिनार और गीता महोत्सव का मुख्य राज्य भागीदार कौन सा है? हरियाणा में हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, असम है या मध्य प्रदेश है। ठीक है, तो <clears throat> हरियाणा के जो कुरुक्षेत्र है, तो हरियाणा के कुरुक्षेत्र में जो है ब्रह्म सरोवर में अंतर्राष्ट्रीय गीता और क्या गीता महोत्सव का आयोजन या उद्घाटन किया गया। कहां? हरियाणा के कहां? गीता <clears throat> या ब्रह्म सरोवर में। कहां? ब्रह्म सरोवर में, कुरुक्षेत्र के ब्रह्म सरोवर में जो है, ठीक है, याद रखना, गीता आयोजित किया गया था क्या? अंतर्राष्ट्रीय गीता सेमिनार और गीता महोत्सव। ठीक है, ब्रह्म सरोवर जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। तो अब इस गीता सेमिनार महोत्सव में कौन सा राज्य भागीदार है, कौन सा राज्य जो है इसमें जो है अपने आप में हरियाणा के साथ पार्टनर है? तो आंसर होगा इसका क्या होगा? असम। आंसर क्या होगा? असम। <clears throat> अच्छा, इस अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का मुख्य एक विषय या थीम आप याद रखना कि इसकी थीम क्या हो सकती है। तो थीम है वसुधैव कुटुंबकम, <clears throat> Shrimad Bhagavad Gita and universal unity, ये इसकी जो है थीम है। ठीक है, याद रखेंगे, वसुधैव कुटुंबकम, Shrimad Bhagavad Gita and universal <clears throat> unity means Vasudhaiva Kutumbakam, Shrimad Bhagavad Gita और सार्वजनिक सॉरी सार्वभौमिक एकता। ठीक है, इसका क्या रखा गया था, विषय था। और असम ने जो है इस कार्यक्रम के लिए मुख्य भागीदारी के रूप में अपनी भूमिका निभाई। कहां है ये? आंसर होगा हरियाणा के ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्र में। ठीक है, <clears throat> नेक्स्ट अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लिखा है sorry, what is the name of the carbon tax that UK plans to implement from 2027 on imports on materials like steel and aluminium. यानी उस कार्बन टैक्स का नाम बताना है जिसे ब्रिटेन ने 2027 से स्टील और एल्यूमिनियम जैसी सामग्रियों के आयात पर लागू करने की योजना बना रहा है। यानी अगर आप इंपोर्ट स्टील करते हो और एल्यूमिनियम करते हैं तो एक आपके ऊपर जो है टैक्स लगेगा, उस कार्बन टैक्स का नाम बताना है।
अगर हम नाइनटीन ट्वेंटी थोड़ा कार्बन की बात कर लेते हैं कि भाई 1950 से लेकर 2000 के अगर आसपास की बात करते हैं, 1950 से और 2000 के दशक की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो इस बीच में ब्रिटेन, याद रखना ब्रिटेन एक ऐसा देश था जहां से लगभग 100% कार्बन का उत्सर्जन होता था। <clears throat> 100%, याद रखना। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इधर ही से होती ना, तो अपने उद्योगों के बलबूत, बलबूते है ना, अपनी इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए 100% कार्बन का उत्सर्जन करता था कौन? ब्रिटेन। लेकिन आज प्रेजेंट की अगर बात करते हैं तो लगभग 4% के आसपास ही ब्रिटेन कार्बन का उत्सर्जन करता है, अगर कार्बन की हम बात करेंगे तो। इतनी बात क्लियर हुई? क्लियर? यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड के रिगार्डिंग सबसे ज्यादा उत्सर्जन चीन करता है प्रेजेंट में, सबसे ज्यादा। चीन के बाद आपको पता है कि चीन के बाद रसिया करेगा, सॉरी चीन के बाद अमेरिका करेगा, फिर यूरोपियन आपका जो संघ है वो करता है, चीन अमेरिका हो गया, और चौथे नंबर पर भारत है, लगभग 8% के आसपास जो है कार्बन उत्सर्जन में भारत की भागीदारी है, ठीक है। तो यहां पर एक टैक्स की बात हो रही है भाई, कौन सा टैक्स लगने वाला है, तो नाम से पता चलेगा कार्बन बॉर्डर टैक्स है, यहां से नाम पता चलेगा कार्बन बॉर्डर टैक्स है, कार्बन सीमा समायोजन तंत्र नहीं बल्कि कार्बन बॉर्डर टैक्स है ये, ठीक है। आंसर होगा इसका ए, जो कि लोहा, स्टील, एल्यूमिनियम, सिरेमिक और सीमेंट जैसी वस्तुओं पर लागू होगा अगर आप इस चीज को खरीद रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट है international gender equality prize is given by which country. अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार किस देश के द्वारा दिया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड और एस्टोनिया, ठीक है। 2023 में अंतर्राष्ट्रीय समा आपका जो है लैंगिक पुरस्कार जो दिया गया, जो देता है वो देता है कौन भाई? फिनलैंड। आंसर होगा इसका क्या? फिनलैंड। अफगान महिला कौशल विकास केंद्र को प्रदान किया गया, याद रखना, ठीक है। International gender equality prize 2023 was awarded to the Afghan women skills development centre को दिया गया है, याद रखना। किसको दिया गया? Afghan women skills development centre. जब से अफगानिस्तान में तालिबान की सरकार बनती है तो तालिबान सरकार में जो है खासकर वुमेन्स के लिए जो है, है ना, इक्वलिटी कम होना, ठीक है, यानी जेंडर गैप, वहां पर अगर जेंडर इक्वलिटी की बात करते हैं तो जेंडर इक्वलिटी वहां पर प्रॉपर तरीके से नहीं है, तो जेंडर इक्वलिटी को बढ़ावा देने के लिए खासकर, है ना, वहां पर महबूबा सरोज को कितना यूरो दिया गया? लगभग 3 लाख यूरो दिए गए, ठीक है।
महिलाओं के अधिकारों की रक्षा और अफगानिस्तान में लैंगिक समानता को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण कार्य के लिए मान्यता प्राप्त है। विशेष रूप से तालिबान के सत्ता में आने के बाद चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार फिनलैंड के सामाजिक मामलों और स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा प्रशासित एक सरकारी पुरस्कार है। ये कौन देता है? फिनलैंड देता है। किसको दिया गया? किसको दिया गया? Afghan women skills development centre को। याद रखना। क्लियर हुई बात? नेक्स्ट, <clears throat> आलू की उस बीमारी का नाम बताएं जो पंजाब और विभिन्न जिलों में आलू की फसल को काफी नुकसान पहुंचा रही है, जिसने सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। What is the name of the potato disease? अभी हाल ही में पंजाब और उसके आसपास के क्षेत्रों में आलू की एक बीमारी आई थी। आलू की उस बीमारी ने <clears throat> प्रोडक्शन में बहुत ज्यादा वहां पर लोगों को, किसानों को नुकसान पहुंचाया है। ठीक है, आलू पर जो है डिफरेंट टाइप के, है ना, स्पॉट नजर आ रहे हैं, धब्बे, है ना, स्पॉट नजर आ रहे थे जो कि ग्रीन सर्कुलर टाइप में थे। और यहां पर ओवरऑल वहां पर जो राज्यों में लॉस हुआ लगभग आलू की खेती को 50% लॉस हुआ है। कितना परसेंट? 50%। और उस बीमारी का नाम रखा गया लेट ब्लाइट। क्या रखा गया? Late blight. बीमारी का नाम क्या है? लेट ब्लाइट। यह भी आपको याद रखना है। ठीक है, तो पंजाब के आसपास के क्षेत्रों में ये जो है बीमारी देखी गई। कुछ इस टाइप से आलू को, है ना, पत्तों पे भी लगती है, उनके लीफ को भी खत्म कर देती है और नीचे जड़ों रूट्स तक पहुंचने के बाद आलू का जो दाना होता है उस पर भी जो है ये जो है बीमारी लग जाती है। ठीक है, तो आपका याद रखना लेट ब्लाइट। नेक्स्ट है, किसने आगामी संस्मरण का शीर्षक for start of destiny, for stars of destiny है। अगला किसका जो संस्करण है आने वाला, उसका जो शीर्षक है, है ना, वो रखा गया है, जो टाइटल है फॉर स्टार्स और ऑफ डेस्टिनी। तो हमारे जो आ, बोल सकते हैं फॉर्मर जो आर्मी चीफ है general M M N M M Naravane, कौन? Former chief M M Naravane का ही एक टाइटल है, उनकी एक बुक आने वाली है जिसका नाम है for stars of destiny. Actual में जो ये अग्निवीर को लेकर, है ना, अग्निवीर को लेकर जब एक प्लान तैयार किया गया था तो अग्निवीर को लेकर उस समय 2019 में एम एन नरवणे जो है आर्मी के चीफ बने थे। ठीक है, और एम एन नरवणे जो है एक टाइप से खासकर <clears throat> थल सेना के लिए, आर्मी के लिए फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी की अगर हम बात करें, बाद में बात करेंगे, लेकिन टूर ऑफ ड्यूटी मॉडल तैयार किया था। क्या था? टूर ऑफ ड्यूटी मॉडल, जो कि ऑफिसर्स के लिए था। और ये टूर ऑफ ड्यूटी मॉडल था कि शॉर्ट टर्म सर्विस हम दिलवाएंगे और शॉर्ट टर्म सर्विस के साथ एक ड्यूटी प्लान तय करेंगे, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ आर्मी के लिए था ये, लेकिन उस समय कोविड का दौर था। 2020 में <clears throat> 2020 में, 19-20 में, 20 में इंडियन गवर्नमेंट ने इसमें कुछ चेंजेस किया और <clears throat> इस प्लान को अग्निपथ नाम दिया। क्या नाम दिया? अग्निपथ सैन्य भर्ती योजना शुरू की। अब अग्निपथ सैन्य भर्ती में नेवी और एयरफोर्स को भी इस अग्निपथ के अंदर शामिल किया और नेवी एयरफोर्स के लिए जस्ट एक सरप्राइज था ये, ठीक है। नेवी एयरफोर्स के लिए क्या था? जस्ट सरप्राइज था कि नेवी एयरफोर्स को कैसे इसमें इंक्लूड किया गया, जबकि इनका मानना था कि मेरा जो प्लान था, जो मैं शॉर्ट टर्म सर्विस की बात कर रहे थे, यानी टूर ड्यूटी मॉडल जो था वो सिर्फ और सिर्फ आर्मी के लिए था। और उस प्लान में था कि हम 100% जो भर्ती करेंगे उसमें 75% को इन करेंगे और 25% को आउट करेंगे, है ना। लेकिन जब ये अग्निपथ योजना आई जिसमें अग्निवीर था, उसमें गवर्नमेंट ने क्या किया कि 25% को इन करेंगे और 75% को आउट करेंगे। तो इन्होंने अपनी जो आने वाली इनकी एक बुक है जिसका टाइटल है फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी, ठीक है ना, तो उसमें जो है इन सभी बातों का खुलासा किया है और इसका आंसर होगा general M N Naravane. Answer क्या होगा? सी। नेक्स्ट उसके बाद लिखा है which country arm forces have recently been honoured with the coveted golden owl award for their outstanding performance. यानी हाल ही में किस देश के सशस्त्र बलों ने को उसके उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन आउट, <coughs> गोल्डन आउल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। <coughs> सॉरी, अब यहां पर श्रीलंका में defence services command and staff college में प्रतिष्ठित कमांड और स्टाफ कोर्स से गुजर रहे भारतीय सशस्त्र बलों, ठीक है, आंसर क्या होगा इसमें? इंडिया। इंडिया के जो आर्म फोर्सेस के जो जवान हैं उनको जो है गोल्डन आउल अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो आंसर होगा इसका क्या? आंसर होगा डी। नेक्स्ट अगला है which state home the Kakrapar atomic power project. Which state home to the Kakrapar atomic power project, यानी कौन सा राज्य काकरापार परमाणु ऊर्जा परियोजना का घर है जिसे हाल ही में महत्वपूर्ण हास-, महत्वपूर्णता हासिल है कि जो नियंत्रित विखंडन श्रृंखला प्रतिक्रिया को क्या करता है, सॉरी, को क्या करेगा भाई, की शुरुआत करेगा। काकरापार की बात कर रहा है, तो काकरापार कहां है? अगर हम काकरापार की बात करेंगे तो काकरापार गुजरात में है। कहां ये? गुजरात में है, ठीक है, कहां है? गुजरात में है। और गुजरात में भी कौन सी रिवर की अगर बात करेंगे, किस रिवर पर ये जो एटॉमिक पावर प्रोजेक्ट है, ये है ताप्ती रिवर पर। कौन सी रिवर पर है? ताप्ती रिवर पर। तो आंसर क्या होगा इसका? गुजरात में, ठीक है, <clears throat> ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है गेलेफू विशेष प्रशासन क्षेत्र, गेलेफू, ठीक है, the Gelephu special administration region S A R, जो हाल ही में खबरों में था, किस देश में स्थित है? गेलेफू एक टाउन है, एक टाउन सिटी है गेलेफू। भारतीय सीमा के पास 100 वर्ग किलोमीटर में मेगा सिटी परियोजना है, जिसका उद्देश्य दक्षिण सीमावर्ती शहर गेलेफू को एक आर्थिक केंद्र में बदलना है। तो ये उद्देश्य है, है ना, भारतीय सीमा के पास है गेलेफू, जो कि भूटान का एक हिस्सा है, याद रखना किसका है, भूटान का है, ठीक है। और गेलेफू आर्थिक केंद्र में बदलना है, व्यापार निवेश को बढ़ावा देने के लिए भारत के साथ कनेक्टिविटी का लाभ उठाने की भूटान की महत्वाकांक्षी क्या है भाई, संकेत दे रहा है। तो आंसर क्या होगा इसका, बोलो भूटान है। क्लियर, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा दिए गए देशों में से किससे नहीं गुजरता है? The proposed international north south transport corridor, याद रखना, will not pass through which of the given country. तो देखो भाई, रशिया से जा रहा है ये, अजरबैजान से जा रहा है और ईरान से जा रहा है। कहां से नहीं जा रहा? उज्बेकिस्तान से ये जो है नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर नहीं जा रहा है, यह याद रखना। और इसकी जो टोटल लेंथ है लगभग 7200 किलोमीटर इसकी टोटल लेंथ है, यह भी आपको याद रखना, 7200 किलोमीटर। आज का लास्ट क्वेश्चन है the term J N one and Pirola, एक पिरोला वायरस था है ना, recently making news related which of the following disease, यानी जे एन वन और पिरोला जो हाल ही में खबरों में रहे निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आप जैसे जानते हैं कि भाई 2019 के बाद, 2019 के बाद जब कोविड का दौर चल रहा था तो कोविड के दौर में एक से एक, है ना, कोविड के ही सिंड्रोम बोले तो एक से एक जो है वेरिएंट हमें देखने को मिल रहे हैं, और कोविड का ही एक वेरिएंट है जिसका नाम है जे एन वन। तो जे एन वन जो है कोविड का ही एक क्या है भाई, वेरिएंट है, और ये भारत के केरल राज्य में सबसे पहले इसका एक मरीज मिला है, ठीक है। सबके पहले इसकी प्रेजेंस कहां मिली है? केरला में। इतनी बात क्लियर हुई? तो आंसर होगा क्या भाई, कोविड नाइनटीन। तो ये थे आज के 24 क्वेश्चन। क्लियर हुई बात? इन 24 क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, जितना इसमें बताया गया उसको अच्छे से कर लीजिएगा, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेट के साथ।
जय हिंद।
Kindly subscribe DDA YouTube channel and don't forget to press bell icon.